गीता अठारा के श्लोक नंबर बासट में भगवान स्वयम कह रहे हैं कि अर्जुन उस परमेशोर की शरण में जा जिसकी कृपा से परम शांती वशास्वत इस्थान अर्थात सतलोक को प्राप्त होगा वो परमेशोर कौन है कहा है कैसा है जानने के लिए कृव्या अवश्य सुनिये जगत गुरू तत्वदर्शी संत रामपाल जी महराज के अम्रित वचान अब ये गृवदास जी के पारक के अंकी आपको वानी सुना रहा ये दास आपको दिखा विड़ा है अब ये एक दो त सागर जी और ये देखिए का दो तीन लाइन है ये दिखा केशो और कबीर का तंबू माएं मिला पें ग्रीब दास आठ पहर लग चौविस गंटें तक गोश्टी निजगर गाव केशो अपने दूसरे रूप में कबीर साब केशो रूप में बोलते हैं के सो कैत कबीर से प इसे गंदे लोक में क्यों आए दाता आप इनकी बलाई चाहो और ये आपका पीछा पड़ गए खान पान की इच जित नहीं अदर बिमाने ग्रीब दास यो लोक जीवे छोड़ा मुलक अमाने इस लोक मरत लोक में आगे आप से कल बेकल सब लोक में ये पाप पुन ब्योह तुम्हारे ग्रीब दास के सोक है कैसे रेन तुम्हारे दाता क्यों कर रहरे से गंद Dal tag में तुम और सरवर किषान नहीं अधर कोई बाग ग्रीब दास के सोक है Q कहता है कभिर शाज़ा है कैसो काई आपने ही रूप में दबारہ डबल रोल करते हैं बंदी छोड़ कहते हैं कि केसो तू नहीं जानता मेरे दुखने अब ये मेरे बच्चे हैं और ये गलती कर गए अब मैं चाहता हूं कि ये फिर मेरे कुछ समझ कर मेरे साथ हो ले और आजा मेरे पास में और इनको में अपने सत लौक में ले जाओं कि का अंग चल रहा है ग्रीवदासी की वानी से पार्क का अंग चल रहा है इसमें ये देखिएगा केसो और कबीर जित जित माने जहां मेलत वहीं एक ग्रीवदास सत्पुर्श में सभी समाना देखे केसो और कबीर वही एक हो गये याक केसो में कबीर साँब में ये केशो रूओ रूबसरा रूप समा गया मिलत वहीं एक का इसमाना देख बंजारि और बैलसँ केसो कला कमाल गरेवदास सत्पुर्श में लीन भहित अत्काल ये मालिक अब अशे ये सत्यान आपके हर डेमर शुमावागा क्योंकि आसति ही दीरे दीरे सुन सुन कर उस एसति को भी हम ऐसा रंग सुके हैं कि उसको सुत्मान बैठे लेकिन वास्तों में अब आपको पता चलेगा कि सचाई कहा है क्योंकि पिन में कोई मीन मेख नहीं हो सकती है एक बार ये दास राजस्थान के अंदर जिलाज जोहदपुर शहर के अंदर पांच दिवस्विय समागम कर रहा था उस सथसंग को सुनके एक कबीर पन थी भक्तात्मा जिसने दामा खेड़ा के वरत्मान महंत जी से उपदेश प्राप्त किया हुआ है उसको बढ़ा खेड़ हुआ क्योंकि उसको ये बता रखा था कि जो कबीर साहिब ने धरमदास जी को आदेश दिया था नाम देने का और धरमदास जी ने अपने पुत्र चूडामनी को और कबीर साहिब ने आशिरवाद दिया था कि धरमदास तुझे 42 वन्स का मैं आशिरवाद देता हूं कि 42 वन्स पीठी तक तेरा वन्स रहेगा और यदि तेरे वन्स अइसे परंपरा को ठीक रखेंगे सही नाम देते रहेंगे और उत्रादिकारी बनाते रहेंगे तो बिलकुल कोई दिक्कत नहीं है आखरी तक भी पार हो सकते हैं लेकिन सात्मा जो होगा वो काल का दूट आवगा और उसके बाद 13, 14, 17 जोबी हैं लेकिन सात्मा के बाद काल का पंथ प्रारम होगा वास्ताओं में लिखा तो यह है कबीर साहिब के वानी में धनी धरमदास जीवन दर्शन एम वनस प्रीचेव हैं उस भगत ने जो दामा खेडा जो की कबीर साहिब के परम हंस प्यारी आत्मा आदरनिये स्री धरमदास जी के पूत्रों चूड़ा मनी से चलती हुई प्राय उनके वनसज फिर दामा खेडा रहने लगे जाकर के तो उसने वहां से उस दामा खेडा की गद्धी वर्तमान गद्धी नसीन महेंट से नाम उपदेश प्राप्त है और उन महेंटों यह बता रखा कि गद्धी से नाम लेगा तो पार होगा नहीं तो इस संसार में पार नहीं हो सकता गद्धी पेवर्तमान महेंट से तो उससे भगत आत्मा ने दास के पास एक पतर लिखा और साथ मैं यह फोटो स्टेट कॉपी कराके भेजा यह धनी धरमदास जीवन दरसन एम वन्स प्रीचे धनी धरमदास जीवन दरसन एम प्रीचे यह दामा खेडा से प्रकासित हैं यह साहिब कबीर बैठे हैं और यह आधनी धरमदास जी बैठे हैं यह सद्गरु कबीर धरमदास वन्सावली पर्ति निदी सभा दामा खेडा जिला रायपुर मध्य परदेश से प्रकासित हैं यह आपके सामने है और उसने साथ में पत्र लिखा कि यदि आपने मुक्ती चाहिए तो आप दामा खेडा आके अपना कल्यान करवा लो क्योंकि जैसा इन बोड़ी आत्माओं को इनि संतों ने मॸहन ने जैसी प्रढा कि है इए विचार इसको सत्भ मानते हैं क्योंकि बोड़ी आत्मा होती है प्रभू की प्यासी होती हैं, इनको जो जैसा रंग रग देगा ये तो वैसा ही हो जाएंगी, इनका सुभाव होता प्रभू के चल्णों में लगने का और फिर पूरा विश्वास करने का, तब इस दास ने ये धनी दर्मदास जीवन एमदर्सन वन्स प्रीचर को पढ़ा ज अपने आप बनाई हुई बाते हैं जो कि इनका ठीक लगी, और कुछ साहिब के आदेश सही है, ऐसा मिला जुला संग्रह इन मापुर्शों ने किया हुआ है, पहले तो ये दास आपको दिखाना चाहता है कि कबीर साहिब ने ये पर्तेक्स कहा है कि सात्मा जो वन्स होगा, सात्मी पीठी जो आएगी, सात्मा जो उत्रादिकारी होगा, वो काल का दूथ होगा, और वहां से ये काल जपिट्टा देगा, मुझे दो सनी दरबदास, और तेरे पीठी भी वही कामयाब होगी, जो मेरे वचनों पर चलती रहेगी, वचन भंग करके वो कभी कामयाब न नहीं हो सकते, यदि नाम बदल दिये, वास्टविक मंतर नहीं रहे, तो भी सारे के सारे नरका का आहारी होंगे, चे गद्धी वाले हों, चे बिना गद्धी वाले हों, हाथ तेरा वंस जरूर 42 वंस पीठी तेरी चलती रहेगी, क्योंकि धरमदास ची का एक ही पूतर नार धरमदास उसके पूतर का वास्तविक काल रूप दिखाया था, अपनी सकतित है, उसके बाद धरमदास बहुत चिंटित हो गया, तो कबीर साहिवे ने कहा, धरमदास क्या बात है, कहने गया प्रभू बात क्या है, आप कह रहे हो कि आपका वंस लेगा, आप भक्ती परजार करना, और एक ही पूतर यही काल का दूट दाता, यह तो मेरा वंस मेट पैदा हो गया, इस बहुत गहन चिंटा को देखकर कि कबीर परमदास ने आशिर वाद दिया, दरमदास तेरे 42 वंस तुझे देता, 42 पीठी तेरी तेरा नाम चलेगा, दरमदास जी ने कहा पर वो, ऐ ऐसे काल के दूट से तो अच्छा वंस ना चले वो अच्छा दाता, और फिर आँखों में आशु वर गया, कबीर शायब ने कहा, नहीं, यह नहीं, अलग से एक और हनस आत्मा, जिनकी अभी अधूरी कमाई रहती है, उसको, उनको कबीर शायब ने, यहीं एक ब्रमद के अ अपना एक राज धूत बहुन बनाया है, उसमें रखता है, कबीर परमेश्वर वहां रखते हैं, और वहां से एक आत्मा को उसी समय लाकर के अपनी सक्ती से दिखा कि तेरे आंगल में देख, एक बच्चा खिल रहा है, कि यह आएगा दसमे महिने तेरी पतनी के गर्व में ऐसी लिला दिखा कर उसको अंतर जान कर दिया, ठीक दसमे महिने श्री आदरनिये चूडा मनी जी साहब का जन्म हुआ, उसमें धरमदास्ची की आयू लगवग 65 और 60 वरस की थी, अब फिर कहा था कि जैसे यह परमपरा ठीक चलती रही तो ठीक है नहीं, तो सातमा काल का द रूताएगा, इसमें मुझे दोस नहीं पाई, लेकिन तेरे वन्स फिर भी चलते रहेंगे, 42 वन्स तक तेरा नाम बना रहेगा, बस, आप सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ, कि कबीर साहिब बता रहे हैं, कि जब तक ये है वही पुस्तक, और इसके परेश्ट नंब ये आप सुन पढ़िएगा, देखिएगा तुन दर्मनी जो वन्स नस आई, तेरे वन्स का जहां से विनास होगा, वो बात सुन मेरी, जिनकी कथा कहूं समझाई, काल पिटा देवे आई, मम सिर नहीं गोस कछु भाई सात्मा, एकादस, त्रोदस अंसा और सत्रह ये चारों वन्सा इनको काल चलेगा, मित्था वतन हमरा में जाई, अब यह सबस करें कभीर पर्मेश्टर ने, कि सात्मा जो हने काल का दूप आजाएगा, जब पार्टी सात्में की, इसमें पावर हाउश में, सात्में पावर ह अब जब ये ट्रांस्पार्मर पैसात्मा प्राम हो गया तो आग ये बीजली नहीं जा सकती, सी धीशी बात है, छी तक तो ठीक चला, अब देखो ऐसे है के पटकत फिर हैं दौरे ही दौरा, वन्स वियालिस गय के इटौरा काल, अटकारे पाना, पंत के जीव सब गए बिगाना, ये तरे पंथा अडवी सारे ब्रयानमाटी को पैदा होंगे, अभी आपने देखा, कुबिर्शाय नहीं सपस्ट किया है के 6 पीठी तक तेरा नान दान सही चलेगा, और उन से दो उपदेश लेवेगा, उपदेश ल पार होगा, उसका मैं साथी होंगा, लेकिन सात्मा काल का दूत आजागा, अब सात्मा ही आगया तो फिर 13, 14, 17 तो सारे ही समझो, सब काल की दूत होंगे, अर्था तो उनके पास सत्वक्ती नहीं, ये सपस्ट बार्णी लिखिए, अब जैसे, अब ये देखिएगा, ये इ वरक्ष बना रखा है, अब देखो, इश में है कि सद्गुरो कबीर धरम दवारा, करे कबीर धरम दवारा, दास साथी निजी शभा, तामा खेडा, उन्होंने बनाया है, ये देखिए गया, वरक्ष, वरक्ष ये धरम दास थी है, ये चला ये दर्वरत हो गया, ये आगे फिर ये ऐसे आगया, ये देखते रहिएगा, और फिर ऐसे गुम का, ये वन सल रहन के हैं, ये शब ऐसे गुम का, ये गुम का फिर ऐसे आगया है, यहां देखो, अब ये शात्मा है, ये शात्मा है, सुर्त सलेही नाम साहिब, अब यहां ये काल का दूत आगया, इनको का तो इसके बाद जितना भी विश्टार है यह सब काल के ही नाम दे रहे हैं जितने यह आप देखिएगा अर्थात इन में अब सत बगती नहीं है यह सपस्ट दिखा है यह आपके सामने है अब इसे यह क्या सिथ होता है कि अब उन पंथों से उन वनसावलियों से सत नाम प्राप्त नहीं हो रहे हैं यह भी आपको परमान दूँगा वो क्या नाम देते हैं और वो सास्तर विरुद होने से सब वर्थ है एक बगत जी ने बताया कि हमारे सद्गुर्देव जो है कबीर पंथी हैं और फूर्ण मासी का वर्त भी बताते हैं और किरिया चौथा तेर में यह सब करते हैं तो दास ने बताया कि ऐसा तो कहीं वर्णन नहीं किया कबीर प्रमेश्वर ने और गरीब दास थी उनके सीधे सेस हुए हैं अगर ऐसा होता तो वो भी जरूर कुछ ना कुछ अवस्य इसारा करके जाते लेकिन कहीं ऐसा प्रमान नहीं है इसी में आप देखिएगा इन्हों ने दामा खेड़ा वालों ने और ये गद्दी के महन्तों ने जितने भी महन्त हैं ये क्या करते हैं कभीर पंथी कोई श्रीर छोड़ जाता, उसका किरिया करते हैं तेरु मां करते हैं उसका और दस गातरा किरिया करते हैं और फिर तेरु में दिन उसका चलावा चौंका आरति संपन करते हैं यह इनकी स्वम मिड अपने आप बनाई भी बाते हैं यह देखिएगा इसमें क्या कहा है कि धरमदास जी की आत्मा को कबीर साहिब सत्लोग छोड़ आए वो तो पहुंचा दिया सत्लोग में सत्गुर के चर्णों में और फिर कबीर साहिब दरमदास जी के पूत्र चूड़ा मनी साहिब के साथ कहां आए बांद वहां बांदा उगड आए और वहां पर सत्गुर ने उनका दस गातरा प्राहरम किया फिर तेर्वात किया आरती चौका संपन किया और फिर अगर्ण भोजन भंडारा किया यह इन्हों ने अपने स्वार दरमदास जी से तीन वर्ष पूरव श्रीर त्यागर चले गए थी फिर यह कहते हैं कि फिर आ गए थे परगट हो गए थी अब बताओ अब यहां देखिएगा इन्होंने कैसे बात बनाई हैं अब एक बात विचार किजिएगा जब कोई कैदी कैद में हैं और कैदी बरी हो गया है और अपने घर चला गया अब क्या वो कैदी फिर उस कैद में आएगा वहां आरती करेगा वहां कोई बोजन में डारा करे करने आएगा देखेगा भी नहीं उस कैद की तरफ भूल कर भी नहीं देखेगा इस परकार ये अंजान अटकलें लाका है इस कबीर पंत को फिल दुबाला जो है उसे सतिती मिला गया जहां से प्रभू कबीर ने इस बुराईयों को हटाना चाहा था इन बुराईयों को अब देखिएगा इसी उसी पुस्तक के अंदर में आपको दिखा रहा हूं ये पर् लिए शकॐरत अंसद्रमदासची के हन्सज्सन को सत्गुरु ग्यानीपुरुश ग्यानीपुरुश तिर्कुटी गहाड पारकर सुरत्कमल पर पहुंचाए हैं वसस्चात इला पिंगला पारकर सुर्थ दोर तक पहुंचाए इबन न्यों नहीं पता इला पिंगला कहा है और सुर्थ कमल कहा है सुर्थ दोर से परकास दिखा कर दाहिने सवर तीन दर्वाजा को देखा दिया मध्य दोर से निकाल कर मर्ता धायरा में छोड़ कर चड़ा कर मान सरोवर पहुंचाए और मान सरोवर से हंस सत लोग पहुंच गया सत लोग में सत पुरुष का दर्सन पाकर हंस अती परशन हुए ग्यानी सत पुरुष हंस को सत लोग पहुंचाकर पुने कबिर रूप में जगन नात पुरी आए तथा दनी दरमदास जी को समाधी बना दिया अब आगे देखो चुरामनी जी ग्यानी पुरुष को सद्गुरु में देखकर परशन हुए सद्गुरु से बोले गुरुवर क्या आगया है सद्गुरु आठ नारियल मोर कर समान में चबुत्रा बनाने का आदेश दिये चुरामनी जो चबुत्रा बनाने के बाद कबीर साहर से बोले बंदी छोर करपालु गुरुव अब अन्तोस्ती कारिये के लिए एतू बांदोगड चलिये सद्गुरु कबीर चुरामनी के साथ बांदोगड आए वहां धनी दरमदास्ची का दस गातर के किरिया प्रारम हुआ तेहर में दिन चलावा चौका आरती संपन हुआ बनाखंड भोजन भंडारा किया अब ये इन मेंतों और संतों के अपने लगाए हुई अठकड़े हैं ये कबीर साहिब की तरफ से कोई आदेश नहीं है अब जो आत्मा वहां चली गी जिसके लिए सारा काम हो रहा था वो कैद मुक्त हो गया और वो सत्गुरु के चर्णों में पहुंच गया कौन देख य अधान सन्तों ने अपणे अठकड़े लगा दी। अब इसी दामा खेडा को सिस्द मानते उसके बाद खरसिया गदी को खरसिया कादी को बहुती उत्म माना जाता है और खरसिया गदी की कैसे एस्थापना हुई यह आपको भी दास दिखाता है उसमें क्या लिखा है इसमें लिखा है यही वचन वन्स 42 की के चतुर दस वन्स अब इसमें आप पे स्विकार कर रहे हैं और जोंकीतों सत्गुर की बताईवी बातें सत्थ हो रही हैं जैसा कि अभी आपने देखा था कि कभीर साहिब ने बताया कि सात्मा और तेरह आदिये सब काल के दूत होंगे अब इसमें चौदमे में देखो आप वंस 42 यह प्रेश्ट नमर 49 पर है इसमें लिखा है कि गर्णमुनी नाम साहिब का जनम जो है समवत 1992 में गदी 1995 में समवत में वर्तमान दामा खेडा के अंदर वो गर्णमुनी नाम साहिब राजमान है उसमें कि यह लिखी भी किताब है इन्होंने क्या लिखा है कि देखिए यह वही पूस्तक है यह प्रेश्ट नमर 49 है नीचे 49 इनके सरू में देखना वनस प्यालिस के चतुर दस वनस गर्दमुनी नाम साहिब यह चौद में जब सात्मे में ही काल आ लिया यहां तो काल आ भी खेल रहा है यह देखिएगा दया नाम साहिब के सत लोक गमन के पस्चात कबीर पंथ में उथल पुथल मच गया मचा यानि तेर में जो थे मुचा इस गद्दी के अधिकारी के आने तक विवस्था बनाए रखने के लिए महंत कासी दासी अगर भगवान पहले इक बेज देते अगर अधिकारी उन्हें बेजना होता अगर ठीक लाइन चल रही होती तो परभू सात्में बेजते रहते अर्थ मेहंत कासी दास जी को चादर दिया गया पर कुछ समय पस्चात पडलूप्त कासी दास स्वन को कभीर पंध का आचारिया गोशित कर दिये श्वम भू बन गए कासी दास जी मेहंत कासी दास जी और वह खरसिया में अलग गद्दी की सथापना कर दिये अब खरसिया वालों क सुन लो इनके कैसे खेल है यहां से कासी दास्टी अपने आप आप कबीर पंथ का अचारिय बन गया और आप वहाँ पर गदिश थाफित कर ली ऐसे ये मनमुखी सभी संथ चल रहे हैं यह देख तीनों माताएं रोने लगी रोने लगी काल का चक्कर चलने लगा फिर देखे यह देख तीनों माताएं रोने लगी काल का चक्कर चलने लगा बाद में कबीर पंथ के हित्म वै कबीर साहिब तथा दयानाम साहिब के वसनान उकूल मंजला लाल साहिब के यहां चत्रभुष्दास बिज्जी परगट हुए शम्वत 1992 बड़ी माता सहीवा ने चत्रभुष्दास को गोद में लेकर गुरुवाई गद्धी को कवस भार सौप दिया और सम्वत 1995 इतने विसाल कभीर पंथ का भार डाही वर्स के बालक के कंधों पर आ गया पर नौतमपुर्स के सुक्रत अंस के समक्स काल का कोई कुछब करना चल पाया चल सका अब देखिएओ यह ड़ाई साल का बालक है और उठा के इसकी मान बठा दिया गद्धी पर यह मातमा बन गया गर्की गर्डी बना रहा खिये गर्की सरकार बना रहा खिये इन मैंतों ने और यही सब काम बिगाड़े बैठी है अब जेखिए उनकी माता जी ने डाई साल के बच्चे को उठा कर एक चद्दर बचा कर गद्दीवा बठा दिया तो यह मातमा बने गया अब तक क्या तो यह ग्यान देगा दाई साल का वालक है और आप जो अगर पर भूच आते तो ऐसी गड़वर नहीं होने देते साहिब को मालूम था कि यह वंस डंक से नहीं चल सकते और इसी परकार यह गरीब दास जी की गद्दी छुडानी में यहां पर भी ऐसा ही चकर चल रहा है क्योंकि यह तो दादा लाई बना रहा रहा है नंबर दारीनों ने यह तो जो बड़ा बेटा हुए क्या करते हैं बड़ा पोत्र चाहे वो दारू पीवह चाहे सराव पीवह मास खावा कुछ भी करें वह गद्दी का मालिक और फिर वह उपदेश्टे उससे दुनिया पार हुए ऐसे ही गरीब गरीबदास वगवान कोई गद्दी नी बनाई थी और ना ही पहले के पांच छे साथ चार पांच संतों मैंतों ने बिलकुल गद्दी को छुआ भी नहीं था देख्या भी निश्की तरफ एक चोटी शिव यादगार वनी हुई थी बनी रही वह अपना नेक नीती से विद करता है यह वो मार दिया जाता किसी के दोहरा है यह संदान ही नहीं होती पर में चाते इस गद्दीव अद्दी झारा भी प्रहाम दीठ हो गएं एक हम फिर उसको रोजी रोटी का धंदा बना लेते हैं और यहीं से सारी बात बिगड़ी इसी बिमारी को तो कभीर साइब गरीव दास की सा संत जी महराद ने निकाला था अब इन मनमुखी लोगों न फिर बना लिया कभीर साइब अकेले थे और 64 लाग को नाम दिया करते थे द जो कि दामा खेडा की गदी पर टेमपरेरी एक काम चलाओ सरकार बनाई थी और जब वहां से वहां से चले गए आपने आप आचारिये कभीर पंद का आचारिये स्विम ही गोसित करकर खरसिया में जाकर अपनी न्यारी वहां पर आसरम गदी बना ली अब यह सोचना पढ़ लगा भगतात्मा हो यह अधूरी मारक दर्सन यह परफू के कभीर परवेश्वर के विर्द जो साधना की जारी है और करवाई जारी है जो किरिया हो रही है इन पंद में तो यह हमें त्यागरी होंगी और परफू के चर्णां में भी धिवत लगना होगा है अब जो नाम दामा खेडा की गड़ी पर परचली थे हैं वही कासी दासजी वहां पर खरसिया में दे रहे हैं तो कि उसी गड़ी से लेकर के वहां पहुंचे हुए और वो क्या नाम दिये जाते हैं और वहां खरसिया की गड़ी से एक लहर तारा तलाव वनारस में उन्ही के बरांच है कबीर साहिब की यादगार में कि यहां परमात्मा आए थे एक बालक रूपधान किया था उस उस सचाई को बनाए रखने के लिए उस यादगार को बनाए रखने के लिए हुआ कई लाखों रुपे का 20-30 लाख रुपे लगा के ज्यादा लगे हो तो भी थोड़े कबीर साहिब की याद में है कि वहाँ एक कमल का फूल पत्थर का बना रखा है उसके ओपर पत्थर की मूरती कबीर साहिब की बनाए हुए बालक की यह तो केवले की यादगार बनाए रखने के लिए अच्छा स्टेप है लेकिन अगर नाम नहीं है विदिवत साधना है नहीं सब की सब गरत है और मैं पार्थ किया तो पहले यादगार बनाई रखी थी गंगासरंदी साथली ली ने और उसे पहले कि पेरिकी जो संथ मेहन्त होई हैं उन्होंने यादगार तो अच्छी बना करा रखी हुई हैं यह तो बहुत अच्छा कि आन्य aниन का सुकर गुजार हूं नहीं कहा उन्होंने क्योंकि उपदेश देना कोई बच्चों का खेल नहीं है अपने शिर पर बाहर रखना और दोसी बढ़ना इस परकार हमने यह बुराई नहीं करनी चाहिए यह बाप लगेगा हमें अब जहां देखें कबीर साहिब के गरीब दासी के गिशा संत जी के दा कि मैंने कबीर धर्मस्थान खरसिया क्षेही संबंदित लहर तारा तलाब में गुदीत नाम साहिब जो वहां पर उरतमान में उन्होंने क्या नाम दिया है यह देखिएगा यह संध्या मौलुपाथ यह संध्या मौलुपाथ सद्ध नाम सद्ध नाम दो लिखा हो करें लिकनि सद्ध नाम है क्या यह इनको नहीं मालुपाथ परकासक एक हजाराट पंड़त शिरी हजूर उदित नाम साहिब आचारिय कबीर बंड कबीर धर्म सथान खरसिया गुर्परुनिमा सन 1996 नहीं यह अब यहां से चलकर यह आगे यहां दामा खेडा में खरसिया में लहरत अलाब खरसिया से ब्रांच में यह उपदेश दिये जाते हैं सद्ध नाम तो उपर लिख दिया फार्मर्टी सुकृत की रहनी रहो अजर अमर्गो सद्ध नाम कहक बिर्मोल दिक्षा शत्ध सबद प कुंजी खुले कपाट पांची चड़े मौलके घाट भरमभुत का बंदो गौल कह कबिर यही परान पांच नाम के लेहनसा सत लोक समान या आरती बताजी नाम की जिए वो सत नाम दो अक्सर का है केवल यह सत नाम जापनी यह तो उसकी तर भी सारा है कोई ओर मंतर हैं और इसमें वो यह रोज नित बाठ करते इसके अंदर भी वो वर्तमान में विद्मान हैं लेकिन इनकी बुधी काल के हाथ है यह समझ नहीं सकते इसमों सत नाम लिखा गरीब दास्ची ने सबस लिखा है क्योंकि गरीब दास्ची को कबीर साइब ने सीधा आकर के नाम दिया थ है यह और आदेश दिया उस परविश्वर तो गुर्दैव ने अग्र गिर्देश देने का अब वह उस पहले पाज नाम जो हम देतेंड हैं वो तो प्राध्मिक क्रिविया है और तीन सतिथी में नाम दिया जाता है। यह कवीर साथियों के सागर कविर सागर माह को दिखाता हूँ कवीर साथियों ने बता है कि तीन सतीथी में नाम भिया जाता है पर्थम पे पदारत के माधन ने Common से मंत्रित करके सच्चा कडहार चडियहारमाने यहां से somoda करने वाला पूरा संथ जो भी धिवत मर्यादावत आदेश अनुसार सब कारिये कर रहे हैं वो संथ जिसको आदेश है नाम देने का उस पर गुकबीर की तरफ से उससे जो नाम देगा तीन सथी तीम नाम दिया जाएगा पर्थम तो पान परवाना पान परवाना बोलते हैं तो पेपदार्थ, खान पान खाना और पीना पान माने पेपदार्थ के मादर से जैसे जल ये दास एक जल को मंत्रित करके सद्धकुरादेश उनुँसार और पर्थम सात मंतर का उकदेश दिया जाता है और दूसरी बार फिर सत्थ नाम दिया जाता है और तीसरी बार जब हम ये दास देखेगा कि ये बिल्कुल सही योग्य हो गया है तो शार नाम दिया जाएगा आना दिकारी को सार नाम दे दिया भी जाएगा तो विफल होगा और कभीर साहब ने कहा कि ऐसे अगर सार नाम दे दिया गयार वो नीच आत्माएं आगे फिर उसको खंड कर देंगी औरों को बता देंगी यम के दूत उनको फिर आगे देना सुरू कर देंगे फिर इससे वीच वाले आने वाले पीडियां पारनी को पाँगी इसलिए का धरम दास तो एलाग दोहाई सार सब्द कई बार निप जाई सब्द नाम तक सार नाम तक भी दिया जाएगा जल्दी उसको दिया जाएगा जो अधिकारी होगा अब यहां तीन सथी थी में नाम देने का परमान है कबीर शागर श्री अमर मूल यह कबीर सागर को दास ने चार पार्टों में करा रखा है उठाने में सुविदा होती है और यह किसकी दोर अभिक्रा हीए आपको बता हुगा किसकी दोर संधित दोरा परकासित है ये है अमर मूल सत्य अत्य श्री अमल अमर मूल प्रारंब ये है बारत पति कबीर पंथी स्वामी युगला नंद द्वारा संसोधित अब ये अब इसके 265 परस्ट पे ये देखिएगा प्रस्ट नंबर 265 है इस में संकेत है प्रभू का कबीर साहिब का तब सथ साहिब कबीर वचन बहुत शागर अमर मूल ये अमर मूल ये अमर मूल ये अमर ये अमर मूल और बहुत शागर तब कबीर असकेवे लीना ग्यान भेद सकल के दीना धरम दास में कहों विचारी और जिहीत नभे सब संसारी सभी संसारी विक्तियों को ऐसे ही करना होगा ऐसे ही नभेगी ऐसे पार पड़ेगी अगर बग्ति करनी है तो पर्थम इस से होए जो आई ताकू पान देव तुम भाई पान पेप अदारत के मादम से वो वस्तू देनी है जो नाम देना पर थम जब देखो तुम द्रड़ता गाना ताकू कहकर शब्द परवाना वो सत नाम सब्द माने नाम देना और सब्द माही जब निश्चे आवे तब कर गान अगह अगहाद सुनावे हैं अब देखो तीसरी सतिती में ये तीन सतिती बनती है एक दो और तीर पर थमिशिश हुए जो आई ताकू पान देव तुम आई जब देखो तुम द्रड़ता ग्याना सेकंड बार तो उसको फिर सच्चा नाम सच्चा नाम देना सच्चा सब्द देन सब्द माही नाम माही जब निस्चे आवे ताकू क्यान अगहाद सुनावे वो जो सार नाम है अर्थात वो वास्त एक चीज़ फिर देवे हैं ऐसे ये परमान दिया है मालक ने और ये अगदास पहले ही ऐसे कर रहा है ये अगदास ने तो अभी देखा है क्योंकि कबीर प कुछ गुरू गर्न ऑट साहिब से सत्मानें गोच गुरी दास की वानियस से सत्मानें गो और कुछ पवित्र आईबल पता कुरां स्रीप से सत्मानेंगे। ऐसे ही उनको उसी धंक से वो सचाई का द्यूरा देना है तब ही इन प्यारी आत्माओं को ये सत्थ स्विकार होगी। आब कभीर शाहिव कहते हैं कि धर्म दास में डहर्प दोम धर्म बोध यह कभीर शागर ड़ीवधरम बोध यह बोध शागर और जीवधरम बोध लिख सकते हैं दरमदास तो इलाख दो हाई वो सार सभब बाहर ना जाई، बेख कितना प्यारत कयो आई ये ना किसी आम वقتिको बताना बहुत यदिकारी तब यदिकारी खूब तूप प्रिक्शा ले लेगा जब असार सबद देना सार सार नाम तक दिया जा सकता है सार सब्थ बहर जो अपर है अर बिचले पीडी हम सनीतर है अब जैसे मान ले हम किसी को दे दे बीच काल के दूट इसको लेकर के देना शुरू कर देंगे नाम तो वो कहेंगे वो भी तो ऐसा ही नाम देता है वो बखा लेंगे इन वोड़ी आत्माओं को जैसे अब ये सारे पकड़े गए किसी के पास सचा नाम नहीं है ना कबीर पंथ में ना गरीवदास पंथ में ना गीसा पंथ में और अन्य तो बिचारे बुलाई राखे थे जो अन्य पंथ वाले युगन युगन तुम सेवा कीनी ता पीछे हम यहां पकड़ीनी और कोट एक जनम भगती जब कीना सारसब्द तभी पेचीना अंकुरी जीवज होए कोई सारसब्द जिकारी सोई पर सत्कभिर परमाण बखाना ऐसे कठी नहीं है पद निर्वाना सबस्ट कर गया है अब आगे बताते हैं जो नकली है ना नाम देने वाले नकली कड़ियार उनको नरकमठ हो क्या जागा ये कभीर परमाण बता रहे हैं कि उनको नरकमठ हो क्या जागा जो नकली कड़ियार है देखिएगा ये कभीर सागर ओई जी दरंबोद और प्रेश्ट नंबर 1964 पे रिखा है नीचे देखिए यहां देखिएगा कि अत्र सरनागत को वर्णन चौपाई है सत्गुर सरन सकल सुखदाई ताते जीव सतलोक समाई साचे गुरू की गईये सरना सोई जीव दुसह दुख हरना जोटे गुरू से काजन सरही दोखे जिव यम के मुख पर ही यह सुख गलते से रिखा है जोटे गुरू से काजन सरही दोखे जिव यम के मुख पर ही अब इसका आपको और दिखाता हूँ के उन जोटे जो गुरू है उनके साथ प्रमात्मा कबीर साहिब अर्थात के सलूक होगा ये देखिएगा ये कबीर सागर अम्बू गोद अम्बू शागर प्रश्ट नंबर 48 पे और इधर से है ये अम्बू शागर 48 प्रश्ट पे कडिहार वन्स चौपाई मारत जीव करे बड़ सोरा ये उपर से आ रहा कि जो निकले नीच आत्मा जो नाम देती है जुटे उनको तब नकली उन दूतों को के दुआरा नच्वरासी नाकुंडों में ठोका जाता है इनको हम ठाट कबिर साब कहते हैं फिर उन चौरासी लाकुंडों में तहां जाए हम ठाट रहावा देखकर जीव विने तब लावा नकली गुरूओं ने जो नकली कडियार बने थे नाम दिया करते तब वहां में पहुच जाना तुरासी कुंडों में ठोक रहाखे थे तब उन्होंने क्या वचन किये कड़हार वचन चपाई ये नकली कडियार मार्क जीव करेबड सोरा बांद बांद कुंडन में बोरा लाक अठाइस पड़े कड़ी हारा लाक ये नकली नाम देने वाले नीचात माजूद जीव के साथ दोखा करती है यहाँ पर नकली नाम देते हैं और एक अनमौल मुनस जन्म को बरबाद करते हैं कभीर साथ कहते हैं लाक अठाइस पड़े कड़ी हारा ये नकली नाम देने वाले ये लाक ठूबरा के लेड़े बहुत कश्ट तैंकरत पुकारा हम भूले स्वारत के संगी अब हमरे नाही अरदंगी हमारियां कोई बी कोई नामारा सात ही भी नहीं है हम तो मरत अगनी के जारा अंग अंग सब जर्द हमारा कौन पुरस अब रखे आई करत गुहार चक्सू ठल जाई ये मालिक हमारे तांक फूटी रो रो गए अब हमारा कोई दया करे हमारे उपर अब गयानी बचल करुना देख दया दिल आवा अरे दूत तरा सफास दिखावा जीव अचेत बहे अग्याना अरगहे सबद आती कीन गुमाना जब कर अंडी बाग रहे थे गुमान अब इमान में नहीं मान रहे थे चौरासी दूतन कह बांगा सबद दोर चौदह यम फांदा सांदा उचौदह जो यम के दूच सुववी तब ज्यानी सबहन के मारा तुम तो जीवन के बठपारा के दे तुम ने जीवों के साथ दोखा किया ने कमी आत्माओ इन कडिहारों को कह रहे हैं बंदी सुर्ट तुम तो जीवन के बठपारा बठपारा बन ठाग उनके साथ दोखा किया तुमने हमरे साधन तुम भर्मावा हमारी सलसाधनाओं को तुमने बर्माग रखा था पल पल सुरत जीव बढ़ बगडावा पल पल मैं तुमने धोखा जिया उनके साथ गह चोटी दूटन गिसी आए यम और दूट विने तब लाए किदा मनने बिनको घड़ा गेर के चोक हमारी बक कर लिजे मन वाने तह आग्या कीजे हम तो धनी कहे जस्कीना कहते हम तो उस काल में बेज रखे जे उसने काया से अबने कर दिया सो हम मचनमान से लिना अब नहीं हनस तुम्हारा पिरवावां विजरावां कहते हमाग आपके हमस को बगाड़ा कोई ना यह सब नाम कभीर सा बड़ सोरा हम तो नहीं करत कुछ दो रहा जस चाहो की जेसं सत ग्यानी हम तो हाथ तुम्हारे विकानी अब देखो कभीर साहिब की वानी है यह कि यह नादान संत अपना करम बिगाड़ रहे हैं इनके उपर काल प्रभावी है इनकी महिमाबनगी लाख दो लाख बीस 25 लाख करोण संसे सोगे अब यह नहीं मान सकते पर्टेक्स पता भी लग जागा कि वास्तों में हम अधूरे हैं लेकिन वो काल पिर अंदर रहेगा और कहेगा नहीं नहीं अब बेजती हो जागी बेजती ते नरकम पढ़ेंगे जब होगी और गदर कुछ ते सूर बनकर ध कि खावांगे जब होगी अब तो संता के इजत और वेजती नहीं होती वो तो इससे दूर होके फिर पर्गु की तलास करते हैं और जब भी मारग मिल जावाए उसी समय अपना तुरंट फैसला करते हैं जैसे गुर्णानक देव जी को पताच लगया था कि धानक छोटी जाती का है कबीर साहिव लेकिन कभी नहीं वगवानाई हुए थी अपना कल्यान सामने दिखाई दे था कभी जाती और मजब नहीं देखा उन्होंने तो जाती और कुल को खत्म किया और सब से कहा कि कोई हमारा लिड़ा पा रहे हैं अन्य था ये मान बढ़ाई के कारण यहीं उलत जाएंगे और उसमें फिर दुख पाएंगे ऐसे ही स्वावी रामा नंजियों ने जब कभीर साहिब से पता लगया कि हम गलसादना कर और करवा रहे हैं उसी दिन त्याग दिया और चौदा सो रिशी स स्थे रिशी जिनको परचार करने का आदिश दे रख्या था संत बना के उन सबसे कह दिया और उन से जो अन्याई बने हुए थे उन सबसे कह दिया कि आज के बाद मैं किसी का गुरू नहीं हूं और यदि तुमने कल्यान चाहिए तो यह कभीर परमेश्वर सामने आये हैं अपना वजन वहीं डाल दिया था ठीक है इंजान पने उन्हादाने की स्पैके बन जा पर प्रणत अपना सुधार करना चाहिए पूरे संसार को नाम देने के लिए एक ही संत बहुत है नामी देना है क्रिया मरियादा आपने करनी है और मजन से बात बनेगी ना मेडिटेसंत है ना कुल अन्य क्रिया से वो तो सहयोगी है इस नाम के अगर नाम है तो सब कुछ है नाम नहीं है तो बाकी तो यग है यग का परतिफल मुक्ती नहीं है इसलिए तीन मंतर का नाम होगा और तीन ही सथी थी में दिया जाता है ऐसे ये जीव का कल्यान होगा ये आपके सामने परमान है ये जगए जगए बोड़ी आत्माओं का उड़ जाए बैठे नादान संत ये कभीर शागर में लिखा हुआ पर टेक्स एक समय में कभीर शाब आये थे अकेली ही नाम देते थी दूसरा कोई नाम देने वाला था यह नहीं और नहीं हो सकता है वो तो मान बढ़ाई के बुखे चैर बात सिखी और कभीर शाब की बाहनी को कंठस्त याद किया या गीता जी को याद किया या वेदों के स्लोक याद किये कथा है सुनाई मिठी मिठी बात बनाई और दुनिया में परबू होगी कहते हैं यही बात बिगड़ेगी गरीबदाजी कहते हैं बीजग की बात आ कहें बीजगनाई आथ यह पर थी डोबन उत्तर रिवे का कह इंठी बात कहते हैं बीजग की बाता कहें गरीबदाजी कहते हैं बीजग की बाता कहें बीजगनाई उपास औरों को फरमो दहीए अप जाओ नरास औरों को तो ग्यान देते हैं और स्वम ही नरास जाएंगे कभी शाहिब कहते हैं पंड़त और मसालची कबीर इस संसार को समझाओं के बाहरे पूछ पकड के बेड की पूछ पकड के बेड की पूछ पकड के अब दरिया से पार होना चाते हैं द्रिया से पार के लिए नाम रूपी नौका चाहिएगी अन्य साधना तो भीड बक्रिया हैं जैसे रेगवेद मंडल नंबर 10 सुक्त नंबर 90 के एक से 16 नंबर 16 स्लोकों में पूर्ण भी बढ़ने हैं कि ये नादान संत अपनी मन मुखी सास्तर बना बना के और कहते नीचे सतर पर गिरते गिरते गोडे फिर बक्री भेड बक्रियां पाएगे अर्थात ने मन सतर की साधना को भेड बक्रियां कहा है सतुरु ने तीरत करकर जग्मुया उड़े पानी नावे नाम नाम नाजग्या काल गसीटे जावे एक नाम ने छोड़के अन्य साधना जो भी जैसी कर रहा है वो संगर थे और नाम भी सच्चा हो पूरे संत से हो पूर प्रमात्मा का आदे सो नाम देने का तब ही वो सफल होगा अन्य था नहीं होगा इस दास में कोई शौक नहीं था नाम देने का मैं तो अपनी सर्विश किया करता था नोक्री करता था नाम मुझे मिल गया था गुर्देव की किरपा होगी थी और अपनी तय दिल से प्रभू की भगती कर रहा था और कोई संसय नहीं था मुझे तो प्रभू पाने के बाद प्रभू पाने के लिए घर नहीं तया गया दास ने प्रभू तो मौलिक ने नाम मिला दिया उसकी सारी सती थी बता दी बहुत ही सिखर उपलब्दी होगी थी उसके बाद उस प्रभू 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 प्रमिश्वर कभीर साहिव के आदेश से उनहीं के प्यारी आत्मा मेरे पूज्य गुरु देव ने इस दास के उपर यह भार डाल दिया उनके लाखों से स्थे और रिशी संत भी बने हुए थे वह कपड़े लाल पैन गए लेकिन उस प्रभू पिता ने उनको आदेश नहीं दिया इस दास के अंदर दोकर्भी के जीव के अंदर ना जाने क्या देखा उस मालिक ने दास तो यही कहेगा कि गुरु मेर करें ता क काग को हंस बना लिया अपने को अब मेरे पुझे गुर्देव का चीतर देखियो 113 14 साल की आयून की मैं सरी छोड़ा इन्होंने यह मेरे परवर्दिगार कि शत्तगुर्द रामदेवानद जी बैठेहिन की उस समय जब इस दास को आदेश दिया लगवग 113 वरस की आयू से चालिस दिन बास के पास रही हैं जींद उसके बास तल्वंडी रोजपुर जिला पंजाब में जाके 26 दिन 24 जनुरी को गए थे 25 को विश्राम किया 26 जनुरी को बिलकुल ऐसे बैठे बैठे सरी चांगे थे यह उपर देखिएगा स्वामी राम देवानद जी महराज इस दास को नाम उपदेश देने की आग्या देते हुए कि दास जब नौकरी करता था यानि जुनियर इंजिनियर की पोस्ट पे था और इस परमपता प्रमात्मा ने इतना बार सौपजिया मेरा प्रशीन ने आगे हैं फिर कहा था कि मैं तरे साथ रहूँगा चिनता मत करना इस परकार ये दास ने इनहीं किर जाते हैं इनहीं की करपा से ये जीव धार का कारिये परार्म किया इन्हों नहीं करवाया ये दास कुछ नहीं कर सकता और इनके अंदरों इस वरे सकती कबिर परमिश्वर ही समझो समाए हुए अर्थात उनकी सकती काम कर रही थी ये सारा असिरवाद इस दास को देगे और कहांग मैं तरे साथ रहूँगा गबरारा नहीं ये सन 1994 का 94 का चीतर है दास का और उपदेव से नयादेश दिया इस दास ने फरवरी 1988 17 फरवरी 1988 को उपदेश प्राप्थ हुआ उसके बाद इस दास ने एक अपने मकान की गैलरी के उपर एक कमरा बनवाया ये उस गैलरी को ही छापा आगे आंगन रखा एक बैठ के च्छत के उपर उसमें अपनी पूजा सथल बनाया वहां जोत लगाता हूं और साथ मैं अपने प्रवकु कभीर शाह गुर्देव जी के ग्रीवदास जी के यानि फोटो रखे वे थी 1989 में ये बनाया Oerd Hmmm उपर गैलरी और उसके उपर आगे अमने सामने दो खिड़की लगवाई एक खिड़की गली में खुलती थी एक आंगन उपर लगाते हैं विंडोज पर मच्छरों के बचाओं के लिए लोहे की तारों वाली जाली तो मैंने उसका साइज नापा दोनों जाकियों का एक साइज था दोनों को नापा और नाप करके इदर रहों तक सहर की बात है एक उस जाली जाली वाले दुकानदार से कहा के वहिया इस कागज के उपर ये मेयर मिन्ट लेखी है पैमाना ये मापकर गया हुआ है मैंने इसके अनुसार दो जालियों काटते हैं इस साइज की और मैं उसको कागज देकर कि जो इस पे लिखा हुआ था आगे किसी कांवस चला गया सकूटर पे तो वीलर होता है कुछ समान और लेकर के आया वापस आया तो दुकानदार ने वो काटके बांदके पैक करके रखी ने उठा के चला गया जाकर के वहां पर एक वहां किराईदार रहा करता था नास के मकान पे और साथ में बड़ा लड़का उसमें बाहर रहा है तेरह वर्षका था उनसे का के आप ये दौनों आमने और सामने ये जाली कीलों से ठोक तो उन्होंने जब कोशिश की लगाने की, तो बताया मेरे को आवाज दी कि पापा यह तो जाली छोटी है, मैंने का ने भी माप कर लाया, मैं अब उन्हों किया कि 8 इंच कम काट दी वह 2 फुट 8 इंच थी आठ इंच उस नौकर ने उस दुकानदार के ने कुछ गलती लगी उससे 2 फुट काट दी 8 इंच छोड़ दी यानि दो फुट चौडाई कर दी दो फुट आठ रटमिस्स की जह न आप पूरी व किस पूरी कर दी रिए ऑजज़ करते हैं फिर मैंने को देखा ऐसे भी करके उसको इसे भी करके फिर दूसरी को भी देखा दूसरी खिड़की दूसरी विंड़ो पर जांखी पर भी देखा लेकिन वह दोनों छोटी पाई उस समय उसको उनको उठाक है और शटोर थारसोई के उपर उसमें डलवा गिया कोई बात ना तो किसी के साथ जगड़ा हो सके ना कहा जाता हमारे ताएं ठीक है जैसा था वो ठीक हो गया ना वो वापिस लें पिर कहेंगे हमने पूरी दी थी हमारे कोई काम नहीं इस उदेशे को जानकर भी अपने शिर्मदर्द नहीं करना हम परभू के भगत हो गए ऐसे सटोर में डाल दिया तो छह महिने के बाद एक रेनी शीजन वर्षा का रीतू पार्ख हो गया उसके उपर कहें उन जालियों को जंग भी लगा हुआ था जब यह मैं आपको बताता हूं क्या कहानी बनी इस दास ने एक एक बार कुछ नितनेम की पुस्तके बनवाई चोटी चोटी बनती थी ऐसी एक गृबदास्ती की वाने की और कविर साथ की वाने की हम चोटी पुस्तके बनवाते हैं जो नित पढ़ा जाता सुबए से हम दोपैर को दो हजार बनवाई, उनको लागर के उस कमरे में जो उपर गैलरी पर बनाया था, सड़े पांच बाई, पंद्रह फुट का, उसमें एक तकत डाला हुआ था, उस तकत के उपर लाके रख दी वे दो हजार की, दो हजार ऐसी पुस्त के, उसकी एक खिड़की का, एक विंडो का डोर, दर्वाजा तूटा हुआ था, सीसे का था, पूरा का ही पूरा, उस में से चुहे गुसके और उन पुस्त को काटने लगे, तो मैंने उपर जा कर देखा कि दो-तिन पुस्त को काट रखा, तो फिर मुझे याद आया, क्यों ना उन दोनों जालियों को जो छोटी थी, उपर नीचे करके एक पर लगा जें, तो ये प्रोटेक्शन हो जा, ऐसा सोचकर मैंने अपने बड़े पुतर से कहा के बाई, ऐसे करना इस दोनों की दोनों जो जालियों थी ना छोटी उपर रखी थी, पूरी नहीं थी, उन दोनों को उपर नीचे करके और इस एक विंड शामकों मैं आया जब एक जाली तो वहीं नीचे पड़ी थी उस विंडो के नीचे और एक चोबारे वाली विंडो पर पूरी खिड़की पर एक ही जाली लगी हुई थी और कुछ थोड़ी सी फालतू भी थी, जीदर से छोटी थी, उदर से ही पूरी होकर के भी और भी तो हरान रह गया कि जाली तो खर लगा दी है पर दोनों नहीं लगाई एक नीचे पड़ी है, मैंने उस लड़के की मुमी से कहा क्या ये जाली को बदलवा लगा लड़का, वो कहन लगी नहीं वो तो, कहा का बदलवा था, आप कहा कर गए थे, उसके बाद मैंने भी बीच बा कहा भाई तरह पापा आएगा और तुझे गुसा होएगा तो इसको लगवा दे उस ग्रायदार को साथ बला कै, मैं सुबह की कहरी थी, उसको पता लगया ना के आने वाले हैं, अभी दो मिंट पांस मिंट पहले, दस मिंट पहले, वो लगा करके दोनों के दोनों और गई ह अभी मैंने सटोर से उतार कर उनको यहां डाली थी, और यह एक तो भी यहीं पड़ी है, मैं इसको उठाकर रखने वाली थी, मेरे एकदम चक्कराने को होगा, पसीने आगे, कि वही जाली होई नहीं सकती, मैंने कहा वो लड़का कहा, बिरंदर नाम उस लड़के कहा, वो क अक मैं जूट नहीं बोलूँगा, कि कैने लिए क्या बात पापा, भै यह बात बता, तू कबीर शाइब यह कसम खा, अक जूट नहीं बोलोँगा, कि क्या बात है, यह जाली तू बदलवा कर लिया है, यह अक नहीं यह तो मेरी मम्मी ने इस टोर से उतारी, यहां डाल दी थी और यह कई बार कहा था मैं ऐसे जहां लिए और अभी आनील नाम है उस कुराइदार का उसने और मैंने अभी लगाई है यह तो एक ही जाली है वही जाली है पुराने वाली तब मैंने उसको याद दिला कि छोटी नहीं थी जो उस तें तुम लगा रहे थी तब वो कहता है हाँ छोटी थी तो इतने हैं में वो क्राइदार भी आ गया यह चर्चा सुनके है तो झसे भी कहा कि यह तो झाठी दोनों की दोनौं फैसे कि चो थी। पता नहीं किया हों के यह तो वही हब यह आङ़ी आएंटी नोतार के नीचे डाली थी हमने दोनों ने लगाई है षो बदले मेरे से नहीं बदले दुकान दारुस्यत बदले कुन था। उस दिन के बाद इस दास का जीवन बदल गया। अभी तक तो कोई कहता था कि दुरॉपती की साड़ी नहीं बड़ी थी। वैसे भगवान ने कह दिया होगा गमका दिया होंगे। कोई कहता था ऐसे नहीं हो सकता तो हम मान लेते थी कोई बात नी क्योंकि फिर भी सरदा प्रभू में जरूर थी। जहें बड़ी थी ना बड़ी थी पर प्रभू अवस्य है जो सकती है कुछ कर सकता है। शब कुछ कर सकता है इतना हर देसे नहीं हटपाव था। उस दिन के बाद इस दास का जीवर बदल गया है, अब कोई ये कह कि पर्मात्मा इस पर्छवी को एक मेंट में समाफ्त कर दे और सब जीओं को खत्म कर दे, और दूसरी सेकंड में ऐस जिटी सथिछी कर दे, सब के जोंकेतों परिवार बना दे, तो अभी कोई दिक्कत नहीं कोई पर्मात्मा सब कुछ कर सकता है, अब तो ये सलसे ही खतम हो गया, ऐसा नहीं, वैसा नहीं, कैसा नहीं, वैसा नहीं हो सकता, ये तो मतलब ही नहीं, पर जो चावस हो कर सकता है, ये कबीर परमेश्वर है, उसके बाद इस दास में डोरा पीटना सुरू किया, और कस्म खाका अपने बच्चों की और सब कसम खाका के दुनिया यहां के वक्तों का यह विश्वास दिलाएं के पूर्ण परमात्मा है उससे पहले हमें कोई भी मिलता था जैसे आरियसमाज काई पर काफी बॉल बाला रहा है और ठीक है उनकी जितने क्रियाएं थी बहुत अच्छी थी बीड़ी स्राव मास तुमाकों से बुराई रहीत क्या करते थे देव देवताओं की पूजा से बंद तकराते थे और कहते थे मंदिर में भगवान नहीं है तो मुझे दुख होता था क्योंकि हम उन गुरुओं पाधारी थे जो मंदिर में मूर्ती में भगवान बताया करते थे ये महसूस होता था कि ये तो गल्द कह रहे हैं मंदिर में क्या भगवान नहीं लेकिन हम अधूरे थे उसके बाद कोई फिर मिलते थे बगवान ऐसा नहीं कर सकता फिर भी उनके विचारों को सुविकार करते थे और वो कहते थे पर वो ऐसे नहीं कर सकता दुरुप्तिकी साड़ी नहीं बढ़ा सकता नर्सी की हुंडी नहीं ले सकता ठीक है वो अमने तो बिल्कुल ग्या नहीं नहीं था उन आरिय समाज जी वाले विचारों के विक्तियों से बुजर्गों से हम सुनते थे सहमत हो जाते थे लेकिन किरिया फिर भी अपने हिसाब से मानते थे प्रमात्मा कोई ने कोई है जरूर सकती है और मन में ये भी रहता था के भगवान ने साड़ी बुढा दी दुरूपती की महराजी के शुब आशिवात से पूरे विश्व भर में 500 से भी जादा नाम दिख्षा केंद्र हैं जिन पर संत्रामपाल जी महराजी द्वारा ओनलाइन निशुल्ट नाम दिख्षा दी जा रही है अपने नस्दी की नाम दिख्षा केंद्र का पता करने के लिए संपर्क करें 8222-880541